तो आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग एक नए voter id card के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपकी age 18 साल या फिर उससे ज़्यादा है और अगर अभी तक आपका voter id card नहीं बना है तो आप लोग एक नए voter id card के लिए अप्लाई कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो एक new voter id card apply करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है वोटर आईडी। तो जब आप लोग अपने ब्राउज़र में वोटर आईडी सर्च करेंगे तो इसके बाद आपके सामने यहाँ पे जो पहला लिंक आएगा आपको यहाँ पे इसे ओपन कर लेना है। तो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो अब आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वोटर पोर्टल का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे वोटर पोर्टल पे आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे एक न्यू अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखने के बाद सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो ओटीपी यहाँ पे लिखने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपका जो नंबर है वो वेरीफाई हो जाएगा। और इसके बाद अब आपको यहाँ पे एक पासवर्ड बना लेना है। तो यहाँ पे आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और इसके बाद ये कैप्चा आपको यहाँ पे टाइप करना है और इसके बाद टर्म एंड कंडीशन को आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जब आप यहाँ पे क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एक अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा welcome, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे वोटर पोर्टल पे आ जाएंगे और यहाँ से आप लोग एक नए voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आपका voter id card पहले से बना हुआ है तो उसमें आप कुछ करेक्शन करवा सकते हैं, या फिर अगर आप अपने voter id card को बंद करना चाहते हैं तो उसको आप लोग यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। और अगर आपका voter id card और aadhar card लिंक नहीं है तो उसको आप लोग यहाँ से लिंक कर सकते हैं। तो जैसे अभी हमें फ़िलहाल एक नया voter id card apply करना है तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ प्रोफाइल डिटेल देनी होगी। जैसे यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आपका नाम आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे let's start वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप voter id card के लिए फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है are you citizen of India, तो यहाँ पे आपको यस पे क्लिक करना है और इसके बाद फिर से यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू। तो इसके बाद यहाँ पे आपका स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं दिल्ली में रहता हूँ तो यहाँ पे मैं दिल्ली स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ।
इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना कॉन्स्टिट्यूंसी सेलेक्ट करना है, मतलब आपका विधानसभा। तो हमारा विधानसभा है बादली, तो यहाँ पे मैं बादली सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है प्लेस ऑफ बर्थ का, मतलब आपका जन्म कहाँ पे हुआ है, किस स्टेट में। तो वहाँ सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने गांव का नाम लिखना है, मतलब जहाँ पे भी आपका जन्म हुआ है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है फिर से, और यहाँ पे फिर से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद अगला ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ का, तो यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिख देना है। तो सबसे पहले आपको अपने डेट ऑफ बर्थ का ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपने डेट ऑफ बर्थ का डेट सेलेक्ट करना है। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है select date of birth document, मतलब आप अपने डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ क्या देना चाहते हैं। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो इसमें से आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। जैसे इसमें है birth certificate, Aadhaar card, PAN card, driving licence और टेंथ क्लास की मार्कशीट। तो यहाँ पे हम डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में आधार कार्ड दे देते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी अपलोड करनी होगी। और जो यहाँ पे आप आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी अपलोड करेंगे वो जे पी ई जी या फिर जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए और उसका जो साइज़ है वो दो एम बी से कम होना चाहिए। तो यहाँ पे सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करके आपको अपने आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है पर्सनल डिटेल का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना है और यहाँ पे हिंदी में ऑटोमेटिक आपका नाम आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा yes I have Aadhaar number, तो इस पे आपको टिक कर देना है और यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर लिख देना है। तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर लिखने से क्या होगा कि जो आपका आधार कार्ड है वो आपके पहचान पत्र के साथ लिंक हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग यहाँ पे ज़रूर से अपना आधार कार्ड नंबर लिख देना। तो इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो पासपोर्ट साइज़ अपलोड करना पड़ेगा। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पे फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो अपलोड कर देना है। तो ये सारी डिटेल यहाँ पे फिल करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है इंटर फैमिली मेम्बर डिटेल। तो अगर आपके घर में पहले से किसी का पहचान पत्र बना हुआ है तो उनके पहचान पत्र का नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। मतलब आपके मम्मी या पापा किसी का भी अगर पहचान पत्र बना है तो दोनों में से किसी के भी पहचान पत्र का नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। और वैसे ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है नेम ऑफ रिलेटिव। तो यहाँ पे आपको अपने फादर का फर्स्ट नेम और यहाँ पे आपको अपने फादर का लास्ट नेम लिख देना है। और इसके बाद यहाँ पे हिंदी में ऑटोमेटिक आपके पापा का नाम आ जाएगा। और इसके नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन है रिलेशन टाइप में, तो रिलेशन टाइप में आपको सेलेक्ट करना है। मतलब अगर आप यहाँ पे अपने फादर का नाम लिख रहे हैं रिलेटिव में तो यहाँ पे आपको फादर सेलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ पे रिलेटिव नेम में मदर का नेम लिख रहे हैं तो यहाँ पे आपको मदर नेम सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है करंट एड्रेस का, तो यहाँ पे आपको अपना करंट एड्रेस लिख देना है, मतलब अभी आप जहाँ पे भी रह रहे हैं तो वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पे लिख देना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना गांव का नाम लिखना है, एरिया, स्ट्रीट या लोकेलिटी का नाम यहाँ पे आपको लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना विलेज सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एरिया टाइप सेलेक्ट करना है, मतलब आप सिटी में रहते हैं या विलेज में रहते हैं, तो यहाँ पे मैं सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड डालना है, मतलब आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आप यहाँ पे लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस प्रूफ में एक डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे जो भी एड्रेस आपने टाइप किया है तो उस एड्रेस का आपको एक प्रूफ देना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ में आप aadhar card दे सकते हैं, अपने बैंक की स्टेटमेंट दे सकते हैं, या फिर पासपोर्ट दे सकते हैं, या फिर आप पानी का बिल और बिजली का बिल, गैस कनेक्शन का बिल, तो इनमें से कोई भी आप एक प्रूफ दे सकते हैं अपने एड्रेस प्रूफ के लिए। और उसके बाद वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड भी करना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे मैंने वाटर कनेक्शन बिल सेलेक्ट किया है तो मेरे को अपने पानी का जो बिल है उसको यहाँ पे अपलोड भी करना पड़ेगा। और उसको अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देना होगा कि यहाँ पे जो आपने एड्रेस दिया हुआ है तो इस एड्रेस पे आप कितने साल से रह रहे हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करेंगे कि, कि कितने साल से आप यहाँ पे रह रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको मंथ सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पे डेट ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे आपको प्लेस का नाम लिखना है कि ये फॉर्म आप कहाँ से भर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं दिल्ली लिख देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम फिर से लिख देना है। तो यहाँ पे अपना नाम लिखने के बाद फिर से आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद अभी आपने यहाँ पे जो फॉर्म फिल किया है वो फॉर्म आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा। तो एक बार आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर लेना कि आपने जो भी डिटेल डाला है वो सही है कि नहीं। और जब आपको लगे कि सब कुछ यहाँ पे सही है तो इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो पहचान पत्र का रिक्वेस्ट है, मतलब एक नया वोटर आईडी बनाने का जो आपका फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगा। तो इस रेफरेंस आईडी को आपको यहाँ पे कॉपी करके रख लेना है और इस रेफरेंस आईडी से आप लोग अपने वोटर आईडी का स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं कि आपका वोटर आईडी बना है कि नहीं। और अगर आपको नहीं पता है कि वोटर आईडी का स्टेटस ट्रैक कैसे करते हैं तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो उस वीडियो को देख के आप लोग पता कर सकते हैं कि वोटर आईडी के स्टेटस को ट्रैक कैसे करें। तो इस तरीके से आप लोग एक नए voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।